बोडो साहित सभा के 61 बारसिक सम्मेलन में प्रमुक रूप से उपस्थित असम के राज़िपाल प्रोफेसर जगदीश मुखी जी असम के मुख मंत्री डक्टर हिमन्त विश्व शर्मा जी सिक्किम के मुख मंत्री श्री प्रेम सिंग तमंग जी मेगाले के मुख मंत्री श्री कॉन्राड संगमा जी बिधान सभा के अद्धक्स स्री विश्व जीत दैमारी जी असम के कैबनेट मिनिस्टर स्री यूजी ब्रह्मा जी राजसवा सांसद स्री रवंग वरा नारजारी जी बोरो लेंड टेरिटोरियल काउंसिल के चीफ इक्जिगेटिब मेंबर स्री प्रमोद बोरो जी साहित सवा के सम्मेलन के अध्यक्ष स्री तोरिन बोरो जी, बोरो साहित सवा के महासच्यो स्री प्रशांत बोरो जी, आल बोरो स्टुडेंट्स यूनिन के अध्यक्ष स्री दीपेन बोरो जी, अनविशिस्ट अतितिगर्ण इस पांडाल में उपस्थित सभी देवियो, सजनो और नौजवान साथियो खुलूम वाए, बोरो भासा, साहित तथा संस्कृति के गौरो को बढ़ाने के लिए मैं आप सबकी सराहना करना चाहता हूँ, मुझे इस समारो में सामिल होकर के बहुत प्रसनता हो रही है, इस सम्मेलन के सभी आयोजकों को मैं हार्दिक बढ़ाई देता हूँ और इस सम्मेलन में जो आप लोग आये हैं, आने वालों का अभी तांता लगा हुआ है मैं बाहे तरफ अपने देख रहा था कि अभी भी लोग आ रहे हैं और मुझे लगता है कि जाने वाले कम है, आने वाले अधिक है एक चीज मैंने और आप्जर्व की, बाहे हाथ पर जो बैरिकेट्स लगे हुए हैं, प्राते जब कारक्रम सुरू हुआ, तो बैरिकेट्स के बीच में बैरिकेट्स से आगे हट करके बहुत सारा गैप था और पस्चाद में देखता गया कि लोग आते गए और बिसेश करके हमारी बैरिकेट्स करके, बैरिकेट्स को बैरिकेट्स को आगे बिठाया ये एक मैं द्रस आपके सामने रख रहा हूँ, कि बोडो भासा साहित सम्मेलन जो आयोजन हो रहा है, उस आयोजन के प्रती लोगों में आकर्षन कितना है देवियों और सजनों, मुझे बताया गया है कि असम में लगबग 35 लाख लोग बोडो भासा बोलते असम के अलावा बोडो भासा बोलने वाले लोग पश्चिम बंगाल, मेगाले, आरुनाचल प्रदेश, सिक्किम, नगालेंड और त्रपुरा और यहां तक की वांगला देश और नेपाल में भी निवास करते अब यह साहित और भासा हमेशा लोगों को जोडती है लोगों के दिलों को जोडती है और वो ऐसी कौन सी बाते हैं भासा में होती हैं जो अपना पन होता है और वो अपना पन आज न जाने हमारे समकक्ष जो प्रदेश जिनका मैंने नाम लिया पश्चिम, बंगाल, मेगाले, अरोनाचल, सिक्किम, नगालेंड त्रपुरा और विदेशों से बांगला देश और नेपाल से भी यहां पर कुछ प्रतनिधी गनाये हैं यह कितना आकर आजनों को मैं बार-बार सराहना करता हूँ और उनको बढ़ाई देता हूँ आप सब लोगों ने देखा मुझे भी देखकर प्रसनता हुई कि सिक्किम तथा मेगाले के मुख मंतरी भी इस समारो में उपस्तित हैं मेगाले के मुख मंतरी संगमा जी का उद्वोधन भी हम सब लोगों ने सुना और सिक्किम के मुख मंतरी प्रेम सिंग तमांग जी से मैं पूछ रहा था कि आप क्यों नहीं बोल रहे हैं तो उन्होंने का नहीं यह कारिकम तो अभी चलने वाला है और मैं बोलूँगा मैंने का बहुत अच्छा है क्योंकि मेरे समक्षा आप बोलते तो समय सीमा रहती और जब मैं चला जाओंगा तो आप खुल करके बोलिएगा ये भी मुझे प्रसनता की बात है कि जैसा मैंने अभी उलेक किया कि बांगला देश और नेपाल के बोडो भासी प्रतनेदी भी यहाँ उपस्तित हैं मित्रो इसी बर्स मुझे बताया गया कि जन्वरी में तामुलपूर जिले का गठन हुआ है मैं तामुलपूर जिले के उज्वल भविश के लिए मैं यहाँ पर उपस्थित इस जिले के सभी निवासियों को अपनी हारदेख शुब कामनाएं देता हूँ केंदर सरकार और पूरवत्तर के राज्यों की सरकारों के मिले जुले प्रियासों से इस शेतर में सवहार्द और सांती का वातावन और भी मजबूत होता जा रहा है इस परिवर्तन के लिए में केंदर सरकार, राज्य सरकार तथा बोडों शेतर के सभी भाई, भाईयों और बहनों को बधाई देता हूँ इस बदलाव में विकासकारियों की महत्पूर्ण भूमिका है मुझे बताया गया है कि शेतर में एक Central Institute of Technology भी स्तापित है जिसे विश्व विद्याले का दर्जा प्राप्त है कोकरा जहार में इस्तित बोडो लैंड उनिवर्स्टी जिसके चांसलर राजपाल महोदय स्वयम है तथा अनेक महाविद्यालेओं और पॉलिटेक्निक्स में विद्यार्थीगर्ण उच्छ सिक्षा प्राप्त कर रहे हैं और अपने उज्वल भविश्व की राह बना रहे हैं इसके अलावा अनेक उच्छ सिक्षन संस्थानों की भी इस्तापना को मंजूरी दी गई है यह प्रसनता की बात है कि सवा इस्थल के छेत्र में एक मेटकल कॉलेज भी इस्तापित किया जाएगा देवी और सज्जनों असम के राजबाल प्रोफेसर जगदीश मुखी जी के मार्ग दर्शन तथा मुख मंत्री डाक्टर हिमंत विश्व शर्मा के नितरत में असम की जनता के हित में अनेक कार किये जा रहे हैं विकास तथा जनकालियान के ऐसे कार्यों के लिए मैं राजब सरकार की पूरी टीम की सरहना करता हूँ मुझे बताया गया है कि विधान सभा के अध्यक्ष स्री विश्व जीत दैमारी ने भी बोडो भासा के प्रचार और प्रसार के लिए इस सम्मेलन के आयोजन में अपना महत्पूर योगदान दिया है मैं स्री दैमारी जी को भी सादुबाद देता देवी और सजनों बोडो समाज के लोगों से मेरा पुराना रिस्ता रहा है मेरे लिए बोडो संस्कृति और भासा से संपर्क कोई नई बात नहीं है मुझे याद है कि जब मैं राजसवा सांसत था तब इस शेत्र के कई जन प्रतिनिदियों के साथ मेरा मिलना जुलना होता था हम सब गर्म जोसी के साथ मिलते थे बात चीत करते थे और बोडो लेंड के बारे में भी बात करते थे उन में से मेरे कुछ पर्षितों आज की सभा में भी उपस्तित हैं उदाहरन के लिए यहां उपस्तित स्री यूजी ब्रह्मा यूजी ब्रह्मा ने ना केवल एक जनप्रतने दी और राजसवा सदस्ट के रूप में बल्कि असम सरकार में मंत्री के रूप में भी अपनी पहचान बनाई है बल्कि वे साहित अकादमी पुरसकार से भी सम्मानित दिये जा चुके है इसके अत्रिक्त लोग सभा में इस छेत्र का प्रतिनिध्यत्यों करने वाले तदकालीन उस समय एक सांसद हुआ करते थे स्री एसके बासुमतारी उनका भी मैं नाम आज लेना चाहूँगा वो मेरे अच्छे मित्र थे और उनकी विसेश्ता ये थी कि जब हम लोग उनको नमस्ते कहते थे तो वो नमस्ते का उत्तर हमेशा जे बोडू लेंड बोल कर दिया करते थे देवी और सजनों मुखमत्री जी ने अभी कहा कि सामानेत्या राश्पती किसी राज में तीन महिने के अंतराल में नहीं आते हैं ये बात सच है ऐसा नहीं है कि राश्पती को आना किसी राज में अच्छा नहीं लगता है लेकिन कुछ मर्यादाएं भी होती है और उन मर्यादाओं के कारण संभोता आना संभो नहीं हो पाता है लेकिन मैं मुख मंत्री जी आपका असम के लोगों का उनमें बोडो लैंड के भी टेरिटोरियल काउंसिल के लोगों का जो मुझे प्यार और सम्मान बीच-बीच मिलता रहता है वो मुझे बार-बार खीच भी लाता है और इसलिए मैं तीन महीने के अंत्राल में दुवारा फिर आ गया मित्रो मेरा ध्यान इस बात पर भी गया कि मई का महीना बोडो भाई बहनों के लिए अत्यंत मात पूर होता है हर साल एक मै को आप सब बोडोफा उपेंद्रनाद ब्रह्मा जी की पूर्ण तिथी मनाते हैं जो आज से तीन दिन पहले ही थी बोडोफा ने जी और जीने दो का जो महन संदेश था उसको प्रसारित किया था बोडो आत्म गौरों के प्रती सचेत रहते हुए सभी समुदायों के साथ सदभाव बनाए रखने का बोडोफा का संदेश हम सभी के लिए एक मंत्र जैसा है मैं उनके संदेश को उनी के सब्दों में ठीक ठाक तो नहीं कह सकता लेकिन उनके संदेश को बोडो भासा में दोहराने का प्रयास जनूर करूंगा उन्होंने कहा था थां आरो थाना नही थानो हा देवी और सज्जनो शिक्षा के माध्यम के रूप में बोडु भासा को मानता देने का उत्सो वर्स 1963 से पृति वर्स 18 माई को मनाया जाता है आज से लगबग 15 दिन बाद आप सब वे उत्सो भी मनाएंगे उस महत्पूर्ण उत्सो की मैं आप सब को अग्रिम बद्धाई भी देता हूँ संस्किती के उत्थान हे तू लगबग 70 वर्सों से अमूल योगदान देने के लिए बोडो साहित सभा का प्रियास उलेखनी है सभा के संस्थापक अध्यक्ष्ट, स्वर्गी, जायभद्र, हागजेर तथा महा सचिव, सोना राम, थाव सेन बोडो भासा के महतों और मानता में ब्रदी करने के लिए सराहनी प्रियास किये थे इसकूली सिक्षा के माध्यम के रूप में बोडो भासा के प्रियोग को स्विकृति दिलाने तथा उच्च सिक्षा में बोडो भासा को इस्थान दिलाने जैसे प्रियासों में बोडो साहित सभाने अग्रणी भूम का निभाई है आप लोगों के प्रियास के फल सुरूप बोडो भासा को असमराज्य की एसोसियेट ओफिशियल लैंग्विज का दरजा भी प्राप्त हुआ है बोडो भासा और साहित को आगे बढ़ाने वाले महनुभावों का इतियास बहुत प्रियर्णा दायक है बीश्वी सदी के आरंब में बोडो पुनर जागरन के जनक गुरुदेव स्री काली चरन ब्रह्मा ने समाज में ब्याप्त पूरुईतियों को दूर करने के प्रियासों के साथ साथ आधुनिक सिक्षा वा सांस्कृतिक चेतना का भी प्रसार किया था स्री रूपनात ब्रह्मा ने बोडो पुनर जागरन की धारा को आगे बढ़ाते हुए बोडो भाषा और साहित्य को सम्रद्य किया बोडो भाषा और साहित्य के विकास में बीबर नामक पत्रिका का भी बहुत महत्पूर योगदान माना जाता है जिसका प्रकाशन आज से लगबग सो बर्स पहले सन 1924 में सुरू हुआ था उसके संपादक स्री सतीश चंद्र बासुमतारी ने उस पत्रिका के माध्यम से बोडो समाज भाषा और साहित्य में एक नई जागरती उत्पन की थी देवियों और सजनों श्री मदाराम ब्रह्मा ने वोडो नाटक और कविता के साथ साथ सिक्षा और समाज सुधार के छेत्र में अपनी छाप छोड़ी थी पद्मिस्री का सम्मान प्राप्त करने वाले बोडो समदाय के पर्थम व्यक्ति के रूप में उनका विसेश स्थान है साहित्य अकाड़मी पुरसकार से सम्मानित स्री विरजेंद्र कुमार ब्रह्मा बोडो साहित्य सभा के धक्ष भी रहे प्रकर सामाजिक चेतना से युक्त साहित्य की रचना करने वाले तता बोडो साहित्य सभा के पूरवध्यक्ष डक्टर कामेश्वर व्यम्मा को सन 2016 में पद्मिस्री से सम्मानित किया गया था सन 2005 में साहित्य अकाड़मी पुरसकार से सम्मानित डक्टर मंगल सिंग हाजोवरी को वर्ष 2021 के लिए पद्मिस्री से अलंकृत करने का सुवसर मुझे भी प्राप्थ हुआ था इस संदर में मैं ये भी कहना चाहूँगा कि मंगल सिंग हाजोवरी और नील कमल ब्रह्मा जैसे अनेक बोडो रचनाकारों ने परियावरन को बचाने की चिंता से प्रेरित रचनाएं की हैं मानवता के समक्षूपस्थित ऐसी गंभीर चुनोधी के विशे पर लेखन करना वोडो साहित की प्रासंगिक्ता का प्रभाव साली खुदाहरन है वोडो साहित को अनेक रचनाकारों ने सम्रद दिखिया है जिन में से समय के अभाव के कारण कुछ नामों का ही मैंने उलेख किया है देवी और सज्जनों वोडो और असमया भाषाओं और संस्कृतियों के बीच सवहार्द के उदारण के रूप में मैं स्री सीतानाद ब्रह्मा चौदरी का भी उलेख करना चाहूंगा वे वोडो और असमया दोनों ही भाषाओं में उतकरस्ट लेखन करते थे वे असम साहित्य सभा के अधक्स तुने गए यहीं नहीं उनके नाम पर असम साहित्य सभा द्वारा सीतानाद ब्रह्मा चौदरी पूरसकार भी दिया जाता है वोडो अस्मिता तता अन्न समुदायों के साथ सवहार्द कुण सही अस्तित्तों का आदर्ज सीतानाद ब्रह्मा चौदरी के जीवन और कृतियों में भी देखा जा सकता है वोडो भासा की रचनाओं के आधार पर अब तक 17 रचनाकारों को साहित्य अकाडमी पुरसकार प्रदान किये जा चुके मैंने देखा है कि उनमें 10 पुरसकार कविता की पुस्तकों के आधार पर दिये गए इससे वोडो रचनाकारों में कविता के प्रती स्वाभाविक रुजान का अनुमान दिखाई पड़ता है मुझे ये जानकर प्रसन्नता हुई कि अनेक महिलाएं वोडो साहित्य की विभिन विधाओं में साहित्य का स्रजन कर रही है लेकिन ये भी देखने माया है कि मौलिक रचनाओं के लिए साहित्य अकादमी पुरसकार प्राप्त करने वाले वरिष्ट रचनाकारों में केवल दो महिलाओं का ही नाम है मैं चाहता हूँ कि महिला रचनाकारों को राष्ट्री इस्तर पर और अधिक माननेता प्राप्त हो। मैं चाहूंगा कि बोडो साहित सभादवारा महिला रचनाकारों को प्रोथसाहित करने के लिए विसेश प्रियास किये जाए। देवी और सजनों किसी भी साहित को जीवन्त और प्रासंगिक बनाए रखने के लिए युवा पेड़ी की भागीदारी अतियंत महत्पून होती है। अता बोडो साहित सभादवारा युवा रचनाकारों को भी विसेश प्रोथसाहन दिया जाना चाहिए। देवी और सजनों बोडो भाजा को संभिधान की आठवी अनसूची में सामिल करने है तो। समारों के औसर पर मैं उनकी इसमिती को भी नमन करता हूँ। वोडो साहित सभा के उद्देशियों और लक्षों में मात्रभासा के जरिये सिक्षा प्रदान करने पर भी जोड़ दिया गया है। आपकी सभा का ये उद्देश राश्ट्रिय सिक्षा नीती 2020 में ये नहित मूल भूत सिधान्तों के अनुरूप भी है। इस सिक्षा नीती में भी मात्रभासा को सिक्षा के माध्यम के रूप में अपनाए जाने की सिपारस की गई है। मुझे ये जानकर प्रशनता हुई कि वोडो भासा में अन भासाओं की रचनाओं का अनुवाद बड़े उत्सा के साथ किया जा रहा है। ये किसी भी जीवन्त साहितिक समदाय की पहचान है। मुझे विश्वास है कि ऐसे अनुदित साहित से गोडो भासा के पाठकों को अन भारती भासाओं के साथ साथ विश्व साहित से परचित होने का आउसर मिलेगा। मुझे ये भी जानकर प्रशनता हुई कि साहित अकाडमी, संगीत नाटक अकाडमी, ललित कला अकाडमी, केंदरी हिंदी निदेशाले, भारती भासा संस्थान तथा विज्ञानिक एवं तकनीकी सब्दा वली आयोग जैसे केंदर सरकार के संस्थान वोडो भासा के प्रसा होती है, जैसा कि मैंने पहले भी उल्ले किया, चाये वो व्यक्ति विसेश की भासा हो या व्यक्तियों के समुदाय की भासा, भासा, इस्थानी भासा, उस भासा को प्रोटेक्शन, सनरक्षन देना, उसका प्रचार और प्रसार करना, ये समाज की भी जिम्मेदारी है और सरकारों की भी जिम्मेदारी है और मैं चाहूंगा मुक्हमंत्री जी बोडो भासा के प्रचार और प्रसार के लिए जितना भी प्रियास हो वो आपकी सरकार करे मैं ऐसी अपेक्षा भी करता हूँ अंत में मैं बोडो भासा से जुड़े सभी लोगों को ये शुब कामना देता हूँ कि बोडो भासा खुब फले फूले बोरो राओ गेवालान थो धन्यवाद जैन